क्या पुरुष और नारी की साधना मार्ग अलग अलग है? पहले आओ जानते हैं पुरुष और नारी की प्रकृति और उसकी चेतना कैसी है। उसके आधार पर फिर साधना मार्गों के बारे में बात करेंगे और फिर इस पर चर्चा करेंगे कि कौन सा मार्ग किसके लिए उपयुक्त है और क्या कोई ऐसा भी मार्ग है जो पुरुष और नारी दोनों के लिए उपयुक्त है। हमारी चेतना में सात चक्र हैं। पहला चक्र मूलाधार चक्र है, जो हमारी रीढ़ की हड्डी में सबसे नीचे कॉकिक्स के पास स्थित है। दूसरा चक्र स्वाधिष्ठान चक्र है, जो हमारी रीढ़ की हड्डी में मूलाधार चक्र से ऊपर सिक्स सेंटर के ठीक पीछे है। तीसरा चक्र मणिपुर चक्र है, जो हमारी रीढ़ की हड्डी में हमारी नाभि चक्र के ठीक पीछे है। चौथा चक्र अनाहत चक्र, यह जो हमारे दो निपल्स के मध्य में बिंदु है, उसके ठीक पीछे रीढ़ की हड्डी में स्थित है। पांचवा चक्र विशुद्ध चक्र, ये हमारे कंठ के ठीक पीछे गर्दन में अगर महसूस करोगे तो हड्डी उभरी हुई नज़र आएगी और वहाँ पर स्थित है। और फिर छठा चक्र आज्ञा चक्र है, जो हमारे फोर हेड में जहाँ टीका लगाते हैं उसके ठीक पीछे पिट्यूटरी ग्लैंड है, बहुत ही महत्वपूर्ण ग्लैंड है, वहाँ पर स्थित है। और फिर सातवां चक्र सहस्रार चक्र, जो हमारे ब्रह्मरंध्र जो सबसे ऊपर सिर के ऊपर है, या छोटे-छोटे बच्चों का तुमने देखा होगा वो वाइब्रेट करता रहता है, उसके ठीक नीचे जहाँ हमारा पीनियल ग्लैंड है वहाँ पर स्थित है। अब ये सात चक्र हैं और इसी के आधार पर पुरुष और नारी की चेतना अलग-अलग उसकी विशेषता तय होती है। इसमें पहला चक्र, तीसरा चक्र, पांचवा चक्र और सातवां चक्र, अर्थात मूलाधार चक्र, मणिपुर चक्र, फिर विशुद्ध चक्र और फिर सहस्रार चक्र, ये पुरुष का विधायक है। अर्थात इससे संबंधित जो चेतना है वह पुरुष का विधायक है, नारी का नकारात्मक है। अर्थात पुरुष का ज़्यादा विकसित है, नारी का कम विकसित है। ठीक उसी तरह दूसरा चक्र, चौथा चक्र, छठा चक्र नारी के लिए विधायक है और पुरुष के लिए नकारात्मक है।
तो जैसे मूलाधार चक्र है, मूलाधार चक्र शरीर को नियंत्रण करता है और जिसका मूलाधार चक्र विकसित है उसका शरीर बलिष्ठ होगा। तो पुरुष का शरीर हमेशा देखो बलिष्ठ होगा। उसी तरह दूसरा चक्र स्वाधिष्ठान चक्र है, ये इंद्रियों का नियामक है और इंद्रियों का जो फंक्शन है वो भोग है। ये नारी का विधायक है, पुरुष का नकारात्मक है। तो इंद्रियों के तल पर नारी ज़्यादा सशक्त है, पुरुष उतना सशक्त नहीं है। जैसे देखोगे इसे सौंदर्य का संबंध होता है तो देखोगे नारी ज़्यादा सुंदर होगी, लेकिन पुरुष कितना भी अपने को सजाने की कोशिश करे, वह कोमलता जो त्वचा में होती है वो पुरुष की नहीं आ सकती। तीसरा चक्र पुरुष का पॉजिटिव है, विधायक है और वहाँ पर स्वास्थ्य है, निडरता है। तो पुरुष ज़्यादा स्वस्थ होगा, पुरुष ज़्यादा निडर होगा, नारी उतनी स्वस्थ नहीं होगी, नारी उतनी निडर नहीं होगी, उतनी साहसी नहीं होगी। फिर चौथा चक्र ये अनाहत चक्र है। यहाँ से प्रेम है, यहाँ से राग है, यहाँ से केयरिंग है। तो नारी जितना प्रेमल होगी नेचुरली पुरुष उतना प्रेमल नहीं होगा, क्योंकि पुरुष का ये चक्र नकारात्मक है और नारी का पुरुष का जो यह चक्र चौथा चक्र है नकारात्मक है और जो नारी है उसका विधायक है, वो प्रेमल होगी। और फिर पांचवा चक्र विशुद्ध चक्र, यहाँ से मन का नियंत्रण होता है और ये पुरुष का विधायक है, तो ये ज़्यादा विचारशील होगा। यहाँ से मैत्री का संबंध है तो पुरुष अच्छे दोस्त हो सकते हैं। नारी के लिए मैत्री का मार्ग इतना सुगम नहीं है। तो विचार है, मैत्री है, सम्मान है और काम क्रोध लोभ मोह ईर्ष्या द्वेष पर विजय है, ये पुरुष के लिए आसान होगा, नारी के लिए कठिन होगा। उसी तरह से छठा चक्र है, आज्ञा चक्र है, ये नारी के लिए विधायक है। और यहाँ पर तुम देखोगे कि यहाँ से ध्यान का संबंध है, यहाँ से सुमिरन का संबंध है, यहाँ से सविकल्प समाधि का संबंध है। तो नारी के लिए आसान है और पुरुष के लिए ये कठिन है। सुमिरन करना, ध्यान में जाना, क्योंकि ध्यान चंचलता नहीं चाहता। नारी का चित्त इतना चंचल नहीं होता, पुरुष का चित्त चंचल होता है, तो स्थिरता है यहाँ से, तो नारी स्थिर हो सकती है। और फिर सातवां चक्र, ये सहस्रार चक्र है। यहाँ से बोध है, यहाँ से निर्विकल्प समाधि है, यहाँ से संबोधि है, आत्मज्ञान है। ये चक्र पुरुष का पॉजिटिव है। इसलिए मानवता के इतिहास में जितने भी बुद्ध पुरुष हुए हैं, तुम देखोगे निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत पुरुष हैं, स्त्रियाँ थोड़ी सी स्त्रियाँ। भगवान महावीर तो यहाँ तक कहते हैं कि अगर संबोधि प्राप्त करना है, आत्मज्ञान प्राप्त करना है, तो स्त्री को एक जन्म पुरुष का लेना पड़ेगा।
तो ये जो आगे जो सहस्रार चक्र से जो भी मार्ग होगा पुरुष के लिए अनुकूल होगा और स्त्रियों के लिए प्रतिकूल होगा। इसलिए इतिहास में तुम देखोगे, मानवता के इतिहास में बड़ी थोड़ी सी स्त्रियाँ बुद्धत्व को उपलब्ध हुई, जैसे कोई राबिया, कोई मीरा, कोई सहजो, कोई दया, कोई लल्ला, उंगलियों पर गिनी जा सकती हैं। तो अब इन्हीं सात चक्रों के आधार पर आओ जानते हैं योग के या परमात्मा के द्वार तक पहुँचने के या आत्मा से संबंधित होने के लिए वो सात मार्ग हैं। सात चक्र हैं तो सात मार्ग हैं, इसको कहते हैं सात मौलिक मार्ग हैं। क्या क्या है? कर्मयोग है। जैसा मैंने कहा कि मूलाधार चक्र से शरीर का संबंध है, शरीर का फंक्शन कर्म है। तो कर्म से होकर के जो मार्ग है उसका नाम है कर्मयोग है। अर्थात कर्म में जब साक्षी जुड़ जाता है तो कर्मयोग बन जाता है। फिर दूसरा मार्ग है तंत्र योग है और आत्म संयम योग है। ये इंद्रियों से संबंधित है, ये स्वाधिष्ठान चक्र से संबंधित है। अगर इंद्रियों को आप इंडल्जेंस की ओर ले जाते हैं, सेंसुअलिज्म की ओर ले जाते हो, तो उसका संबंध तंत्र योग से हो, क्योंकि तंत्र में ये भोग है और भोग का अर्थ है आप इंडल्ज कर रहे हो। और फिर इसी का आत्म संयम मार्ग है, अर्थात इंद्रिय निग्रह का मार्ग वहीं से है, इंद्रियों से थोड़ी दूरी बनाने का मार्ग है, जिसको भगवान कृष्ण ने गीता में आत्म संयम योग कहा है। तो तंत्र योग और आत्म संयम योग दोनों का संबंध दूसरे चक्र से है, स्वाधिष्ठान चक्र से है। फिर तीसरा हठ योग है, ये मणिपुर चक्र है, यहाँ से प्राण का नियंत्रण है, प्राण से सांस चलती है। और ये जो प्राण से संबंधित योग है, सांस से संबंधित योग है, उसका नाम है हठ योग। हम ठम योग, ईड़ा और पिंगला, बाएं और दाएं, तो इससे हम ठम ही घिस के हठ योग हो गया है। तो ये तीसरे चक्र से संबंधित योग है, ये सांस के साक्षित्व पर आधारित है। चौथा चक्र भक्ति योग है, ये चौथे चक्र से संबंधित ये भक्ति योग है और इससे हृदय का सब कॉन्शस का संबंध है। और यह जो सब कॉन्शस है ये फीलिंग का चक्र है, ये राग का चक्र है, ये प्रेम का चक्र है और इस पर आधारित भक्ति योग है। अर्थात प्रेम को जब आप साक्षी से जोड़ देते हो तो भक्ति योग बन जाता है। फिर पांचवा चक्र विशुद्ध चक्र, इससे विचार का संबंध है, मैत्री का संबंध है, सम्मान का संबंध है। और जब मैत्री, जब विचार ये साक्षी से जुड़ता है तो ये ज्ञान योग बन जाता है, बुद्धि का संबंध यहाँ से है। और फिर छठा चक्र आज्ञा चक्र है, इससे साक्षी का संबंध है, इससे ध्यान का संबंध है, निराकार के प्रति जागरण का संबंध है। तो जब आप निराकार के प्रति साक्षी हो जाते हो, जागृत हो जाते हो, तो उसे ध्यान योग कहते हैं। और सातवां चक्र सहस्रार चक्र है, यहाँ पर आत्मा विराजमान है, यहाँ से बोध है, यहाँ से तथाता है, और यहाँ से संबंधित जो योग है अर्थात शुद्ध बोध का, शुद्ध बोध का, शुद्ध चेतना का, शुद्ध चैतन्य का जो योग है उसका नाम है सांख्य योग है। तो जैसा मैंने कहा कि पहला, तीसरा, पांचवा, सातवां पुरुष के लिए पॉजिटिव है। इस आधार पर कर्मयोग, हठ योग, ज्ञान योग, सांख्य योग पुरुष के लिए उपयुक्त है। और फिर मैंने क्या बताया कि दूसरा चक्र, चौथा चक्र और छठा चक्र ये नारी के लिए विधायक है। तो तंत्र योग, तन इसमें जब इंडल्जेंस हो जाएगा तो तंत्र योग यह पुरुष के लिए अनुकूल हो जाएगा। लेकिन जब इंद्रिय निग्रह की बात होगी, आत्मसंयम योग की बात होगी, तो निश्चित यह नारी के लिए उपयुक्त होगा। चौथा चक्र से संबंधित जो भक्ति योग है ये नारी का विधायक है, तो इसलिए ये भक्ति योग स्त्री के ज़्यादा अनुकूल है। और इसी तरह से ध्यान योग, इसका संबंध आज्ञा चक्र से है। जैसा मैंने कहा, इसे ध्यान में जाते हो, सुमरन में जाते हो, सविकल्प समाधि में जाते हो, तो ये स्त्री के लिए अनुकूल है। तो इसलिए तुमने पूछा है कि नारी और पुरुष के लिए विभिन्न योग की उपयोगिता क्या है, तो मैंने बताया कि कर्मयोग ये पुरुष के लिए ज़्यादा अनुकूल है। तो जो इंद्रियों का जो चक्र है वह दूसरा स्वाधिष्ठान चक्र है, और इसमें दो प्रकार के योग हैं कि इंटेलिजेंस का तंत्र योग और आत्म संयम जो है इंद्रिय निग्रह का है। तो तंत्र योग तो पुरुष के लिए अनुकूल है, लेकिन आत्म संयम योग जिसका वर्णन कृष्ण करते हैं वह नारी के लिए अनुकूल है। और फिर हठ योग जो मैंने बताया कि पुरुष के लिए विधायक है, सांसों से संबंधित है, सांसों को देखना है, सांसों को वॉच करना है और गहरी सांस चाहिए, तो ये पुरुष के लिए अनुकूल है, नारी के लिए अनुकूल नहीं है। इससे ऊर्जा का भी संबंध है। और एक और बात है कि ना सब जानते हो कि स्त्री का जो हर महीने जो मासिकी होती है उसमें ऊर्जा बहुत नीचे चली जाती है, इसलिए उस काल में स्त्रियों का किचन में जाना, मंदिर में, बहुत सारे मंदिरों में जाना अलाउड नहीं है, तो उसका ऊर्जा से संबंध है। तो ये ऊर्जा का योग, हठ योग, ये नारी के लिए अनुकूल नहीं है। और जैसा भक्ति योग, ये नारी के लिए अनुकूल है, पुरुष के लिए अनुकूल नहीं है। और फिर ज्ञान योग, ये पुरुष के लिए अनुकूल है, नारी के लिए अनुकूल नहीं है। और ध्यान योग नारी के लिए अनुकूल है, पुरुष के लिए अनुकूल नहीं है।
तो इसलिए क्या कोई ऐसा भी मार्ग है जो दोनों के लिए अनुकूल है? तो मैं कहना चाहूँगा सहज योग एक ऐसा मार्ग है जो दोनों के लिए अनुकूल है। क्यों दोनों के लिए अनुकूल है? पहले तो ये जानो कि गीता में जिस योग का प्रतिपादन किया है वह सहज योग ही है, इसलिए इसको गीता मत भी कहते हैं और फिर इसको संत मत भी। सभी संतों ने सहज योग का प्रतिपादन किया है, सभी सूफियों ने भी सहज योग का प्रतिपादन किया, इसलिए उसको सूफी मत भी कहते हैं। क्योंकि ये जो सहज योग है इसमें सातों योगों का संगम है, इसलिए ओशो धारा ने भी सहज योग का मार्ग चुना है, क्योंकि सभी साधकों के लिए, साधिकाओं के लिए अनुकूल है, जिसके लिए 28 तल के 28 सोपान के कार्यक्रम निर्मित किए गए हैं और इसमें सभी योग समाहित हैं। जैसे कर्म योग है तो परिवार में रहकर कर्म करना है और ये सभी परिवार में रह करके कुछ न कुछ कर्म करते हैं, तो और अपने कर्म के प्रति साक्षी रहना है, ये सहज योग का प्रावधान है। उसी तरह आत्म संयम योग जो है, जिसमें कि सहज जीवन जीना है, इंद्रिय संयम के साथ जीना है, तो आत्म संयम योग जिसका प्रतिपादन दूसरे चक्र से इंद्रियों से संबंधित योग है, जिसका गीता में कृष्ण ने प्रतिपादन किया है, यह भी सहज योग का अंग है। फिर तीसरा हठ योग। हठ योग से सहज योग ने अजपा लिया है, सांस श्रवण करते हुए, सांस देखते हुए नाद श्रवण करना है और सुमिरन सांसों सांस सभी संत कर रहे हैं, अर्थात सांस लेते हुए, सांस छोड़ते हुए, सांसों का ख्याल रखते हुए और फिर सुमिरन करना है, नाद श्रवण करना है। इस तरह हठ योग से सहज योग ने सांसों की sadhna को लिया है। और फिर भक्ति योग में तुम जानते हो फना होना है, मिट जाना है, परमात्मा के प्रेम में जीना है, तो ये प्रेम पर आधारित इसको भी सहज योग ने अपनाया है। और फिर ध्यान योग है, इसमें ध्यान योग में निराकार के प्रति जागना है और बिना निराकार के प्रति जागे तो कोई sadhna हो नहीं सकती। तो इस, इस, इससे ध्यान योग में सुमिरन का संबंध है, साक्षी का संबंध है और इसमें सविकल्प समाधि है, इसको भी सहज योग में हमने लिया है। और फिर सांख्य योग है, जहाँ बोध है, तथाता है, और इस ये भी अपना जो सहज योग है उसका एक आवश्यक अंग है। और इस तरह तुम देखोगे कि सहज योग नारी और पुरुष दोनों के लिए उपयुक्त है। प्रथम प्रश्न पर चर्चा को हम यहीं विराम देते हैं। नॉलेज।